राधे कृष्णा Unnati Krishna Boutique में मैं आपका स्वागत करती हूँ। ये देखिए, आज मैंने डबल फ्रिल वाली ड्रेस बनाई है पाँच नंबर के लड्डू गोपाल के लिए। इस ड्रेस को बनाना बहुत ही आसान है, आसान तरीके से बन जाएगी। सिर्फ मैंने तीन पट्टी से ये ड्रेस बनाई है। तो चलिए हम बना लेते हैं इस ड्रेस को। अगर आपको ये ड्रेस पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। आशा करती हूँ वीडियो को एक बार आप पूरा ज़रूर देखें। ये देखिए, ये मैंने कॉटन का कपड़ा लिया है। आज हम डबल फ्रिल वाली ड्रेस बनाएंगे पाँच नंबर के लड्डू गोपाल के लिए। तो चलिए मैं नाप लेती हूँ इसको। सवा चार इंची इसकी चौड़ाई रखी है हमने, तेईस इंची इसकी लंबाई है। ये घेरा बनाने के लिए पहली पट्टी है। अब हम इसको उल्टा कर लेंगे। ये देखिए, इस कपड़े पे मैंने पेपर पेस्ट चिपकाया है प्रेस से। अब हम देखिए किनारे को फोल्ड कर लेंगे दो बार और इस पे सिलाई करनी है। इधर से भी हम दो बार फोल्ड करेंगे इस तरीके से और पूरी पट्टी पर तीनों तरफ हम सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, इसकी चौड़ाई मैंने सवा दो इंची रखी है, लंबाई इसकी साढ़े चौबीस इंची है। ये दूसरी पट्टी है घेरा बनाने के लिए। ये देखिए, इसको भी हम फोल्ड करेंगे दो बार, तीनों साइड में से फोल्ड करेंगे और इस पे हम सिलाई कर देंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमें फोल्ड करना है। ये देखिए, अब हम इस पे सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, मैंने पहली पट्टी है ये घेरे की, इस पे सिलाई कर ली है। अब हम इसके ऊपर लैस लगाएंगे तीनों साइड में। ये देखिए, इस तरीके से लैस को रखूंगी मैं। पूरी पट्टी पे हमें तीनों साइड में लैस को रख के सिलाई करनी है। ये देखिए, ये दूसरी पट्टी है घेरे की, इसके ऊपर भी हम लैस लगाएंगे तीनों साइड में। ये देखिए, इस तरीके से हम रखेंगे और सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, मैंने लैस लगा ली है चौड़ी वाली पट्टी पर। अब हम इसकी प्लेट बनाएंगे। प्लेट बनाने के लिए हमें एक बराबर कपड़ा लेना है, एक जैसी प्लेट बनानी है तो देखने में ही अच्छी लगे, हमारी ड्रेस भी अच्छी लगे। ये देखिए, अब हम इस पर सिलाई कर लेंगे। मुझे इस तरीके से पूरी पट्टी की प्लेट बनानी है। ये देखिए, ये दूसरी पट्टी है हमारे घेरे की, इसमें भी हम प्लेट बनाएंगे और इसके ऊपर हमने लेस लगा ली है। ये देखिए, इस पट्टी की भी हम प्लेट बना लेते हैं। इस तरीके से एक जैसी प्लेट बनाएंगे। अब मैं सिलाई कर लूँगी और पूरी पट्टी की हमें प्लेट बनानी है। ये देखिए, मैंने प्लेट बना ली है। अब हम इसकी कमर नाप लेंगे। ये देखिए, इसकी कमर पौने छः इंची है। ये दूसरा घेरा है हमारा। इस तरीके से हम रखेंगे एक दूसरे के ऊपर और सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, मैंने दोनों को सिल लिया है। ये देखिए, इस कपड़े में से मैं कमर पट्टी लगाऊंगी। ये देखिए, इसकी चौड़ाई मैंने लगभग डेढ़ इंच ली है और मैं कमर पट्टी लगाने के बाद इसको कट करूंगी। उल्टी साइड से मैं पट्टी लगाऊंगी इसमें। ये देखिए, फोल्ड कर लेंगे हम और इस तरीके से मैं सिल दूंगी। ये देखिए, मैंने कमर पट्टी लगा दी है। एक्स्ट्रा कमर पट्टी मैंने कट कर दी है। ये डोरी भी मैंने इसी कपड़े में से बनाई है। ये देखिए, मैंने फोल्ड किया कपड़े को एक बार और दूसरी बार फोल्ड किया और हम इस पर सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, कमर पट्टी मैंने लगा दी है घेरे में। घेरा हमारा बनके तैयार है। ये देखिए, ये एक सीधी पट्टी है, इसकी हमने चौड़ाई पौने दो इंची रखी है। लंबाई इसकी चौबीस इंची है। ये देखिए, इसको मैंने फोल्ड कर लिया है। अब हम बीच में से कट कर लेंगे इसको।
ये देखिए मैं कट कर रही हूँ। ये देखिए एक पार्ट को मैंने सीधा रखा और एक को हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और सिलाई कर लेंगे। ये देखिए मैंने इस लिया है। अब हम इसको सीधा करेंगे, फोल्ड अच्छे से सेट कर लेंगे। ये देखिए खुली साइड से हम दोनों पार्ट को अंदर की साइड में फोल्ड करेंगे पूरी पट्टी को और सिलाई कर देंगे। ये देखिए मैं अब सिलाई कर दूंगी इस पर। ये देखिए मैंने इसको पूरी पट्टी को सिल दिया है। अब हम इसके ऊपर लैस लगाएंगे। दोनों साइड में मुझे लैस लगानी है और हम इस पे सिलाई कर देंगे। इधर भी लैस को रख के हम सिलाई कर लेंगे। ये देखिए मैंने दोनों साइड में सिलाई कर दिया है। ये देखिए हमने इस पट्टी को इस तरीके से क्रॉस किया और सिलाई कर लेंगे। ये देखिए घेरे को लिया मैंने, इसको फोल्ड कर लिया। अब हम इस पे निशान लगा रहे हैं। ये देखिए चोली के ऊपर हम इस तरीके से घेरे को रखेंगे और सिलाई कर लेंगे। ये देखिए मेरे लड्डू गोपाल की ड्रेस सिल के तैयार है। आपको ड्रेस पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। राधे कृष्णा।